प्रतम मराडी रंगबुमी मख मराडी चित्रपाट सुष्टी आणि मख हिंदी सिनेमाता सुपर्श्टार हो राद प्यार से ने सबने बुलाया लक्षा कहके हिंदी फिल्म इंडस्ट्री ने माना कि प्रेम का सबसे गहरा दोस्त मनोहर और दुन्या ने जाना इन्हें लक्ष्मी कांद बेडे के नाम से जनमतीन नवंबर सन 1954 में हुआ लक्ष्मी कांद शुरू से ही अभिने में दिल्चस्पी रखा करते थे और अक्सर स्टेज के ड्रामाज में नजर आते और साथ ही मुंबई शहर के मश्यूर गणपती उत्सव में ये खुल के हिस्सा लिया करते गणपती उत्सव के दौरान ही कौनकरणस वैश्य समाज गिरगाउं द्वारा आयोजित एक कारेक्रम में इनोंने अभिने किया और कई बार इन्हें अवार्ड से भी नवाजा गया चाहे वो स्कूल के ड्रामाज रहे या फिर कॉलेज के धीरे धीरे वो घड़ी आई जब लक्ष्मिकान बेडे ने मुंबई मराठी साहित्ते संग के साथ अपने एक्टिंग करियर की शुरुवात की असी के दशक के मध्य तक पहुँचते हुए इन्होंने कुछ बड़े जबरदस करदार ने भाए पुर्शोत्तम बेडे के मराठी नाटक टूर टूर में इन्होंने जबरदस्त काम किया इनकी कॉमेडी को खूब सरहा गया पर तब भी कोई अंदादा नहीं लगा पाया था कि आगे जाकर लक्षमिकान बेडे एक जबरदस नाम कमाएंगे एक ऐसी चाप छोड़ जाएंगे कि जिसका कोई सानी ना होगा शुर्वाती दौर में माराठी नाटकों में और माराठी फिल्मों में ये नजर जरूर आए इनकी पहली माराठी फिल्म रही लेक चालली सासरला और दूरदर्शन का माराठी कारेक्रमों में भी ये नजर आए कारक्रम था गजरा जिसमें इन्होंने ऐसी मिमिक्री दिखाई कि सब इनके दिवाने हो गए। 1985 में महेश को ठारे की एक फिल्म आई जिसमें इन्होंने एक सहायक भूमी का निभाई थी फिल्म थी दे दनादन और फिर जबरदस्त अभीनेता अशोक साराफ के साथ ये नजर आए फिल्म धूम धड़ाका में दोनों ही फिल्में जबरदस्त चलीं और लक्षमिकान बेडे की कॉमेडी सभी के दिल को भाग गई लक्षमिकान बेडे और अशोक साराफ की जोड़ी को इतना सरहा गया कि अक्सर इन्हें अशोक लक्षा की जोड़ी बुलाया जाता था ये भी कहा जाता था कि ये दौर अशोक लक्षा का है हिंदी फिल्मों में इन्होंने नाम कमाया प्रेम का गहरा दोस्त बन फिल्म थी मैंने प्यार किया सल्मान खान भी शुरुआत ही कर रहे थे तकरीबन और सूरजबर्यातिया साहब भी और इसी फिल्म से इन्होंने ऐसी मखबूलियत हासिल की कि फिर तो प्रेम बोले तो सल्मान खान का सबसे गहरा दोस्त कोई और नहीं वो बना लक्ष्मिकान बैडे हम आपके हैं कौन में भी इस जोडी ने खुब कमाल किया था फिर इनकी कॉमेडी साजन फिल्म में रही हो या फिर बेटा में साथ साथ मराठी नाटकों में भी ये काम करते रहे इन्होंने वो मकाम हासिल कर लिया था जो किसी भी अविनेदा का सपना है लश्मिकान बैडे को एक ऐसी बिमारी ने घेड लिया जिसकी वज़े से वो कलाकार जो हसाता था सब कर उला गया 16 दिसंबर सन 2004 किड्नी की बिमारी की वज़े से ये अजीम फनकार दुन्या छोड़ चला गया हाना की जाने से पहले इन्होंने अभिने आर्ट्स नाम की अपने खुद की प्रडश्चन कंपनी शुरू की थी जो कि अपने बेटे के नाम पे चलाई थी ये बात भी कम लोग जानते हैं कि ये एक बड़े जवर्दस गेटार प्लेयर भी रहे भारतिय सिनेमा के अतिहास में यकीनन लक्षमित कान बेड़े की कॉमेडी और अभिने को युगों युगों तक याद रखा जाएगा